आप देख रहे हैं धर्म शिक्षा। आइए जानते हैं aaj ka panchang.
मित्रों, ओम श्री गणेशाय नमः। आइए जानते हैं सोमवार यानी कि 18 दिसंबर 2023 का संपूर्ण विस्तृत और सटीक पंचांग को जानते हैं। हमारा जो भारतीय ज्योतिष पंचांग होता है वो सूर्योदय, सूर्यास्त, चंद्रोदय और चंद्रयास्त पर आधारित होता है। पंचांग एक संस्कृत का ही शब्द है जिसके शाब्दिक अर्थ होते हैं पांच अंगों से निर्मित, और वो पंचांग के पांच अंग होते हैं तिथि, वार, योग, नक्षत्र और करण। इन्हीं पांचों चीजों से मिलकर हमारे पंचांग का निर्माण होता है। किसी भी शुभ कार्य को, अच्छे कार्य को करने के लिए हमें जरूरत होती है एक अच्छे मुहूर्त की, और एक अच्छे मुहूर्त का चयन हम एक अच्छे पंचांग को देखकर ही कर सकते हैं जिसमें इन सभी चीज़ों की जानकारी जो है बिल्कुल सटीकता से दी गई हो। तो इन्हीं सभी चीज़ों की संपूर्ण और सटीक जानकारी जो कि सोमवार 18 दिसंबर 2023 के लिए मैं आपके लिए लेकर उपस्थित हूं। तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए ताकि आपको संपूर्ण पंचांग की जानकारी हो पाए। पंचांग का वीडियो पसंद आए, जानकारी अच्छी लगे तो उसे लाइक तो जरूर करें, साथ ही कमेंट बॉक्स में जय श्री गणेश जरूर लिखें। मित्रों, आज का संपूर्ण पंचांग आपको बताना आरंभ करूं उससे पहले आइए हम सभी मिलकर एक बार शुभकामना उन लोगों को दे दें जिनका जन्मदिन है। आपको जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान गणेश की कृपा से आपके जीवन के सभी प्रकार के बाधाओं का अंत हो। साथ ही साथ जिनका भी आज मैरिज एनिवर्सरी है उन्हें भी मैरिज एनिवर्सरी की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान शिव और माता पार्वती की तरह आप दोनों की जोड़ी हमेशा यूं ही बनी रहे। साथ ही साथ जो कोई व्यक्ति इस पंचांग को देखा यानी कि आप, आपके लिए मैं आज के दिन की मंगलमय होने की कामना भगवान गणेश से करता हूँ। तो इन्हीं शब्दों के साथ आइए चलिए जानते हैं सोमवार 18 दिसंबर 2023 का संपूर्ण विस्तृत और सटीक पंचांग को जानते हैं। आज है विक्रम संवत 2080, शक संवत 1945, कली संवत 5125, माह मार्गशीर्ष माह, पक्ष शुक्ल पक्ष, ऋतु शरद ऋतु, आयन दक्षिणायन रहने वाला है। तिथि आज की षष्ठी रहेगी शाम के छह बजकर इक्कीस मिनट तक, तदुपरांत सप्तमी तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र शतभिषा रात्रि के चार बजकर छत्तीस मिनट तक रहने वाला है, तदुपरांत पूर्व भाद्रपदा नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। करण कौलव रहने वाला है आज सुबह के सात बजकर तीस मिनट तक, तदुपरांत तैतिल करण आरंभ होगा जो कि शाम के छह बजकर इक्कीस मिनट तक रहने वाला है। तदुपरांत गर करण आरंभ होगा जो कि अगले दिन सुबह के पांच बजकर दस मिनट तक रहने वाला है। योग की बात करें तो योग आज का वज्र रहेगा रात्रि के एक बजकर दस मिनट तक, तदुपरांत सिद्ध योग आरंभ हो जाएगा। दिशाशूल पूर्व दिशा में आज है। पूर्व दिशा में किसी भी खास प्रयोजन से यात्रा ना करें, यहाँ पे आपको नुकसान हो सकता है। शुभ खाते चूंकि आज सोमवार है तो ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन दर्पण देखकर यात्रा आरंभ करेंगे तो आपके कार्य आज बनेंगे। चंद्र राशि कुंभ है। कुंभ राशि में चंद्रमा आज पूरे दिन विराजमान रहेंगे। आज जिनका भी जन्म होगा उन सबकी राशि जो है वो कुंभ ही रहने वाली है। व्रत त्योहार में आज श्री स्कंद षष्ठी का व्रत रहने वाला है। चंपा षष्ठी है। रवि योग रात्रि के चार बजकर छत्तीस मिनट तक आज रहने वाला है।
सूर्य राशि की बात करें, सूर्य धनु राशि में है, सूर्य नक्षत्र सूर्य मूल नक्षत्र में है और सौर माह पौष माह रहने वाला है। आइए एक नजर आज के सूर्योदय और चंद्रोदय की स्थिति पर नजर डालते हैं। सूर्योदय आज सुबह के सात बजकर सात मिनट पर होगा, सूर्यास्त शाम के पांच बजकर सत्ताईस मिनट पर, चंद्रोदय दिन के एक बजकर उनतालीस मिनट पर और चंद्रास्त रात्रि के ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट पर होने वाला है आज। ये तो थी सूर्योदय और चंद्रोदय की बात। आइए एक नजर आज के Shubh Choghadiya की स्थिति पर नजर डालते हैं। आज का शुभ समय सुबह के नौ बजकर बयालीस मिनट से लेकर दिन के ग्यारह बजे तक रहने वाला है। चर समय दिन के एक बजकर चौंतीस मिनट से लेकर दिन के दो बजकर बावन मिनट तक। लाभ समय दिन के दो बजकर बावन मिनट से लेकर शाम के चार बजकर नौ मिनट तक। अमृत समय आज का सुबह के सात बजकर सात मिनट से लेकर सुबह के आठ बजकर पच्चीस मिनट तक रहने वाला है। ये तो थी आज की Shubh Choghadiya. आइए अब एक नजर आज के राहु काल और गुलिक काल की स्थिति पर नजर डालते हैं। राहु काल एक अशुभ समय होता है, रहने वाला सुबह के आठ बजकर पच्चीस मिनट से लेकर सुबह के नौ बजकर बयालीस मिनट तक रहने वाला है। इस समय में कोई भी नया कार्य करने से बिल्कुल आपको बचना चाहिए, इसमें आपको असफलता लग सकती है। गुलिक काल एक शुभ मुहूर्त होता है, रहने वाले दिन के एक बजकर चौंतीस मिनट से लेकर दिन के दो बजकर बावन मिनट तक। इस समय में कोई भी नया कार्य करने से आपको उसमें सफलता लगती है, लेकिन किसी बड़े कार्य को नहीं इसमें आरंभ करना चाहिए। बड़े कार्य को करने के लिए एक अच्छे मुहूर्त की आवश्यकता होती है, किसी अच्छे ज्योतिषी से उसका मुहूर्त जरूर निकलवाना चाहिए। प्रदोष काल शाम के पाँच बजकर सत्ताईस मिनट से लेकर रात्रि के आठ बजकर ग्यारह मिनट तक। निशित काल रात्रि के ग्यारह बजकर पचास मिनट से लेकर रात्रि के बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक रहने वाला है। अभिजीत मुहूर्त की बात करें तो ये भी एक शुभ मुहूर्त होता है, रहने वाले दिन के ग्यारह बजकर छप्पन मिनट से लेकर दिन के बारह बजकर अड़तीस मिनट तक। विजय मुहूर्त आज का विजय मुहूर्त रहने वाले दिन के दो बजे से लेकर दिन के दो बजकर बयालीस मिनट तक। गोधूलि मुहूर्त शाम के पाँच बजकर पंद्रह मिनट से लेकर शाम के पाँच बजकर उनतालीस मिनट तक रहने वाला है। और आज का ब्रह्म मुहूर्त सुबह के पाँच बजकर अट्ठारह मिनट से लेकर सुबह के सात बजकर आठ मिनट तक रहने वाला है। तुम तो ये तो था आज का संपूर्ण विस्तृत और सटीक पंचांग। इसी तरह की अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के लिए जुड़े रहिए धर्म-शिक्षा के साथ और देखते रहिए धर्म-शिक्षा। जय माता दी।